नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल आस्ट्रो सच में जै श्री राम जै महाकाल जै बजरंगबली दोस्तों वेलकम बैक अपने चैनल आस्ट्रो सच में आपका बहुत-बहुत स्वागत है महादेव की कृपा आप और आपके पूरे पर सदा सरवदा बनी रहे दोस्तों आज के वीडियो एक बहुत ही रिक्वेस्ट वीडियो है दोस्तों। अशिर्वाद से आने वाली है अपार खुशिया ही खुशिया दोस्तों अब मा लक्षमी स्वय इन राशी वालों के घर पधार रही है जिससे इन राशी वालों के जीवन के सभी दुख दर्द और कश्ट दूर होने वाले हैं और इन राशी वालों को मिलने वाली है अब अप इस वीडियो में आपको उन्ही कुछ खुशनसीब भाग्यशाली राशियों के बारे में बताने वाले हैं, इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें। बिल्कुल भी इस वीडियो को आप मिस न करें। जिस से समय समय पर इसी प्रकार की महत्वपूर्ण ज्यानवर्धक जानकारी आप लोगों तक पहुँच सके और ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करीब दोस्तों बात करते हैं, उन खुशनसीब और भाग्यशाली राशी के बारे में जिनके दूर करने वाली है, और यह राशी वाले होने वाले हैं, अब धंग से माला माल चलिये शुरू करते हैं, दोस्तों जैसा की आप सभी लोग जानते ही हैं कि हर एक इनसान अपने भविश्य को लेकर काफी सजग रहने की कोशिश करता है, और इस दुनिया में हर व्यक्ति अपने भविश्य को जानने की उच्सुकता भी रखता है, क्योंकि मनुष्य के जीवन में। कहा जाता है कि इनकी कृपा जिसके भी उपर हो जाती है, उसका जीवन खुशियों से भर जाता है। यह बात तो हम सभी जानते हैं, इस दुनिया में सभी एक बराबर नहीं होते किसी की अमीरी और गरीबी उसकी मेहंत पर निर्भर करती है। अगर कोई गरीब पैदा हुआ है, तो वह अपनी मेहंत से अमीर बन सकता है, कुछ लोग ऐसे भी होते हैं, जो चाहे अमीर हो या फिर गरीब उनके अंदर धन कमाने की चाहत बाकी सबसे अधिक होती है। ऐसे में हमारे गरह नक्षत्रों में कोई भी परिवर्तन होता है, तो उसका असर कुछ राशियों पर सकारात्मक तो कुछ राशियों पर नकारात्मक असर पड़ता है। इस महा सन्योग के बनने से अब इन राशी वालों को भारी धन लाब हो सकता है, दोस्तों आज जिन भाग्यशाली राशियों के बारे में हम बात कर रहे हैं। आपकी घर में खुशियों का माहौल होगा। आपकी आर्थिक स्थिती मजबूत होगी। व्रिष्चिक राशी मा लक्ष्मी के आशिरवाद से आप इस समय आपके लिए बहुत ही अच्छा साबित होगा। समय का भरपूर लाब उठाएं इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है वह राशी है। मेश राशी मेश राशी वालों को बता दे कि महालक्ष्मी की कृपा से आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे। मालक्ष्मी की कृपा से व्यापार के क्षेत्र में किये गए प्रयास आपकी सफल होंगे। नौकरी की दिशा में चर रहा प्रयास जल्द ही सफल हो जाएगा. मा लक्ष्मी की क्रिपा से व्यापारी वर्ग के लोगों को काफी धन लाब प्राप्ती के संकेट नजरा रहे हैं. जीवन साथी की तरफ से खुश्खबरी आपको मिलने वाली है. मा लक्ष्मी की क्रिपा से इस राशी के लोगों के व्यापार में व्रिधी होने की संभावना है. साथ ही साथ मेश राशी वालों को सामाजिक शेतर में सफलता प्राप्त होगी. इस राशी के जो लोग विद्यार्थी हैं, उनको शिक्षा के क्षेतर में सफलता प्राप्थ होने की संभावना बन रही है इसके साथ ही आपके द्वारा किये गए प्रयास आपकी सबसे बड़ी मुश्किलों का समाधान होगा आप जो भी प्रयास करेंगे उसमें आपको पूर्ण रूप से सफलता प्राप्थ होगी मा लक्ष्मी के आशिर्वाद से मेश राशी वालों आपके लिए समय बहुत ही अच्छा है जब उसको जो लोग विदेश में जाकर नौकरी या पढ़ाई करने को लेकर सपना देख रहे हैं वे सपना इनका जल्दी ही पूरा हो सकता है मा लक्ष्मी की क्रिपा से आपके सभी कार्य पूर्ण होंगे जो लोग नया वाहन या मकान खरीदने को लेकर कोई योजना बना रहे हैं तो योजना इनकी अवश्य सफल होगी दोस्तों मा लक्ष्मी के आशिरवाद से आपके जो भी इच्छाएं हैं वे सभी इच्छाएं पूर्ण होंगी जिससे आपके घर परिवार में होंगी अपार खुशिया ही खुशिया तो इस लिस्ट में जो अगली राशी आती हैं वे राशी है मिथुन राशी दोस्तों मिथुन राशी वालों को बता दे धन की देवी माता लक्षमी आपके उपर बहुत अधिक प्रसन्न है आपके उपर मा लक्षमी की अपार कृपा द्रिष्टी बनी रहेंगी जिसकी वजह से ही आपके जीवन में आने वाली धन से संबंधित सभी परिशानिया दूर होंगी आप अपने कार्यक्षेत्र में सफलता प्राप्त करेंगे मा लक्षमी की कृपा से धन कमाने के मार्ग में आने वाली बाधाएं दूर होंगी आप अपने कार्यक्षेत्र में टेजी से आगे बढ़ेंगे आपके जीवन में चारों तरफ से अब पैसों का आगमन होगा आए के नए स्रोत मा लक्षमी के आशिरवाद से आपको प्राप्थ होंगे नौकरी पेशा वाले लोगों की आए में वृध्धी होने के साथ साथ पदोनती प्राप्थ होने की पूरी संभावना बनी हुई है व्यापार में अचानक धन लाभ के योग बन रहे हैं आकस्मिक धन लाभ मिथुन राशी वालों आपको हो सकता है और ग्रिहस्थ जीवन में सुक शान्ती रहेंगी मा लक्षमी की क्रिपा से आपके जीवन में खुशिया ही खुशिया होंगी मा लक्षमी की क्रिपा आपके उपर बन रही है जो अगली राशी आती हैं, वे राशी है, तुला राशी तुला राशी वालों को बता दें कि आपके उपर मा लक्षमी की लगातार कृपा द्रिश्टी बनी हुई है, जिसकी वजह से आपके जो भी कार्य काफी सालों से रुके हुए थी, वे सफलता पूर्वक पूरे होंग अगर आपने किसी को पैसा उधार दिया है, तो वे आपको वापस मिलने की पूरी संभावना बनी हुई है आप अपने सभी कर्जों से मुक्ती पाने में काम्याब रहेंगे, आपके द्वारा की गई कोशिशें सफल होंगी समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा माता लक्षमी जी की क्रिपा से आपकी आर्थिक स्थिती मजबूत बनेगी व्यापार में अचानक धन लाब होगा और सुक शान्ती का वातावर्ण आपके घर में बना रहेगा तुला राशी के लोगों के उपर मा लक्ष्मी की क्रिपा बनी रहेंगी हाला कि आप लोग अपने उग्रस्वभाव पर थोड़ा सीम रखें यहां आपके लिए अच्छा होगा मा लक्ष्मी की क्रिपा से आपके सभी कार्य अब बनते चले जाएंगे साथ ही साथ तुला राशी वालों आपको संतान प्राप्ती का भी सुख मिलेगा आपके सभी कार्य सफल होंगे तुला राशी वालों आप एहसास करेंगे कि समय अब आपके लिए खुशियों भरा है इस लिस्ट में जो नेक्स्ट राशी आती है वे है कुम्भ राशी कुम्भ राशी वाले लोगों को बता दें कि आपके लिए मा लक्ष्मी के आशिरवाद से अब सब कुछ अच्छा होने वाला है क्योंकि माता लक्ष्मी आपके उपर बहुत अधिक प्रसन्न है मा लक्षमी की कृपा आपके उपर बन रही है आपके जीवन में अब खुशियां ही खुशियां प्राप्थ होने वाली है आप अपने जीवन में मा लक्षमी का स्मरण करके जो भी कार्य शुरू करेंगे उस कार्य में आपको सफलता प्राप्थ होगी आपको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता बड़े लोगों के सहयोग मिलने से काम आपका आसान होगा साथ ही साथ यदि आपका कर्स चड़ रहा है तो उसकर से भी आपको छुटकारा मिलेगा मिहंत का अब आपको लाभ मिलेगा दामपत्य संबंधों में मधुर्ता आएगी व्यावसाइक शेत्र में मन्चाही आपको सफलता प्राप्थ होगी मा लक्षमी की कृपा से आपकी आर्थिक स्थिती मजबूत रहेंगी व्यापार आपका दिन दोगुनी रात चौगुनी तरक्की करेगा माता लक्षमी का करके आपके जो भी कर रहे हैं वे सब ही कर रहे हैं सफलता पूर्वक पूरे होंगे आपके घर परिवार में खुशियों का माहौल रहेगा साथ ही साथ जो लोग विदेश में जाकर पढ़ाई करने को लेकर या फिर नौकरी करने को लेकर सपना देख रहे हैं तो उनका यह सपना जल्द ही पूरा होगा जो लोग नौकरी की तलाश में हैं उनको मन्चाही नौकरी मिलेगी साथ साथ जो लोग नौक्री करते हैं उनको नौक्री में प्रमोशन के साथ साथ वेतन वृध्धी के भी योग है कुम्भ राशिवालों कहना गलत नहीं होगा मा लक्षमी के आशिरवाद से अब आपको अपार खुशियों की प्राप्ती होने वाली है और आपके जीवन में होंगी अब खुशी है खुशियां जिससे आपका जीवन बदल जाएगा दोस्तों इस लिस्ट में जो गली राशी आती है वह राशी है कन्या राशी कन्या राशी वालों को बता दें आपके उपर धन की देवी मा लक्षमी की विशेश कृपा बन रही है जिससे आपको आने वाले समय में भारी धन लाब हो सकता है या दोस्तों साथ ही साथ आपको बता दें, जो लोग व्यापार करते हैं, उनको व्यापार में मनचाहा लाब प्राप्थ होने वाला है चारों तरफ से लाब ही लाब अब कन्या राशी वालों आपको व्यापार में मिलने वाला है जो लोग नौकरी की तलाश में हैं, उन्हें मन्चाही नौकरी मिलने वाली है जो लोग नौकरी करते हैं, उन्हें नौकरी में पदोन्नती के साथ साथ वेतन वृध्धी के भी योग है कन्या राशी वालो मा लक्ष्मी के श्रीनिवास से धन प्राप्ती के अनेक योग आपके लिए बन रहे हैं साथ साथ आपको बता दें जो समय है अब आपके पक्ष में हैं इसका लाब उठाएं साथ ही साथ आपकी सभी योजनाएं पूरी होंगी आप बुद्धी के बल पर परिशानी का समाधान करेंगे आपके सामने नए विचार भी आ सकते हैं जिन पर आप विचार करेंगे और अपने जीवन में आगे बढ़ेंगे पैसों से जुड़े सभी मामले में आपको सफलता मिलेगी पारिवारिक एकता बनी रहेंगी कन्या राशी वालों मा लक्षमी के आशिरवाद से अब आपको अपने जीवन में अपार खुशियों की प्राप्ति होने वाली है जिससे आपका जीवन बदल जाएगा और आपके खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा तो उसको इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है वे राशी है सिंह सिंह राशी वालों को बता दी की मा लक्षमी की विशेश कृपा आपके उपर बंद रही है जिससे आपके व्यवाहिक जीवन में मधुर्ता आएगी दामपत्य जीवन खुशाल रहने से मन प्रसंद रहेगा नौकरी में पदोनती मिलेगी व्यापार में लाब के अफसर बनेंगे अचानक धन लाब प्राप्ती के योग बन रहे हैं जिससे आर्थिक स्थिती मजबूत होगी वानी और व्यवार पर सन्यम रखकर आप अपने बिगडे हुए कामों को पूरा करें इसके साथ ही ऑफिस के काम समय पर पूरे होंगे आप जितना गरीब लोगों की मदद करेंगे मा लक्षमी की कृपा द्रिष्टी इतनी ही अधिक आपके उपर बनी रहेंगी व्यापार के ख्षेतर में आपको सफलता मिलने के योग नजर आ रहें हैं आपके मा लक्षमी के आशिरवाद से इनकम के नए नए स्रोत खुलेंगे नया वाहन खरीदने के भी योग हैं आपको बता दें कि महा लक्षमी की कृपा से सिंह राशी वालों अब समय आपके लिए पूर्णता पक्ष में हैं इस समय का भरपूर लाब हुठाएं समय को अपने हाथ से न जाने दें या दोस्तों इस लिस्ट में जो नेक्स्ट राशी आती हैं वे राशी है व्रिशब राशी आपकी राशी वालों को बता दें कि आपके उपर मा लक्षमी की कृपा दृष्टी सबसे अधिक बनी हुई है समय अब आपके लिए अत्यन्त लाबकारी साबित होने वाला है दोस्तों आप स्वय ही अपने जीवन में बड़े परिवर्तन देखेंगे व्यवसाय से जुड़े लोगों को कोई अत्यन्त ही लाबकारी होगी नई योजनाय लागू करने के लिए समय बेहत शुब है जिस भी काम में आप हाथ लगाओगे आपको सफलता अवश्य ही प्राप्थ होगी कम मेहंत से अधिक फल आपको प्राप्थ होगा आप आत्म विश्वास से परिपूर्ण रहेंगे और यह आपके व्यक्तित्व को और अधिक प्रभावशाली बनाएगा विशेशकर कार्यक्षेत्र में यह आपके लिए अत्यंत लाभप्रग रहेगा आपके कारियों को प्रशंसा मिलेंगी समाज में मान सम्मान बढ़ेगा परिवार में खुशियों के मौके आएंगे आपको मानसिक शान्ती का अनुभव होगा यह आपके लिए ऐसा भाग्यशाली समय होगा जब आपको लगेगा कि आपकी सभी मनोकामनाएँ पूरी हो रही है इस आनंद को आप महसूस करें और आगे बढ़े मा लक्षमी के आशिरवाद से आपके सभी कार्य अब पूरी होंगी साथ ही साथ आपको संतान प्राप्ती का भी शुब प्राप्त होगा जो लोग विदेश में जाकर नौकरी करने को लेकर सपना देख रहे हैं या पढ़ाई को लेकर सपना देख रहे हैं तो यह सपना इनका जल्द ही पूरा हो सकता है। आपके लिए नए वाहन या फिर नए मकान खरीदने के भी योग हैं। चारों तरफ से व्रिशब राशी वालों अब आपको लाभ ही लाभ मिलने वाला है। मा लक्ष्मी की क्रिपा आपके उपर विशेश रूप से बन रही है। समय का लाभ उठाएं को हाथ से न जाने दें जहां दोस्तों यह भागेशाली राशियां जिन पर मा लक्ष्मी की विशेश क्रिपा बन रही है। लक्ष्मी जी के आशिर्वाद से इन राशी वालों को अपने जीवन में अनेकों प्रकार के लाब, धन, लाब और बड़ी सफलताओं की प्राप्ती होने वाली है. यू कहें कि इन राशी वालों की अब लोटरी लगेंगी. मा लक्षमी के आशिरवाद से अब इन राशी वालों को चारों तरफ से लाब ही लाब मिलने वाला है जिससे इन राशी वालों का जीवन बदल जाएगा और इनकी खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा